ब्लॉगिंग से अगर आप हर महीने पाँच से दस लाख रुपए की अर्निंग करना चाहते हैं तो स्टार्टिंग के ही तीन चार महीनों के बाद आपको यहाँ पे Event Blogging स्टार्ट करना चाहिए। बट Event Blogging के कुछ डाउन साइड भी होते हैं जो आपको जानना ज़रूरी है। एट द सेम टाइम आप Event Blogging करके छः महीने या फिर साल भर से ज़्यादा का सेविंग कर सकते हैं। मतलब आप इतनी अर्निंग कर सकते हैं कि आप छः महीने या साल भर के लिए अपने आप को रिजर्व कर सकते हैं। इसी के कंपेरेटिवली अगर आपको रिजल्ट की इतनी जल्दी नहीं है तो आप Evergreen Blogging भी कर सकते हैं। Evergreen Blogging में आपको रिजल्ट जो होता है वो थोड़ा सा डिले होता है, यानी कि थोड़ा लेट मिलता है। लेकिन जो Evergreen Blogging होता है इसमें आप लॉन्ग टर्म तक ज़्यादा अच्छे से प्रॉफिट कर पाते हैं, यानी कि ज़्यादा इनकम जनरेट कर पाते हैं इन द लॉन्ग रन। तो चलिए आज की इस वीडियो में जानते हैं कि आपके लिए कौन सा ब्लॉगिंग बेस्ट रहेगा, Event Blogging आपको सेलेक्ट करना चाहिए या फिर Evergreen Blogging आपको सेलेक्ट करना चाहिए। सो अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप हमसे ब्लॉगिंग सीखना चाहते हैं, लाइव ब्लॉगिंग सीखना चाहते हैं, तो आप हमें इस नंबर पे व्हाट्सएप पे कांटेक्ट कर सकते हैं। And without any further delay let's get started. तो सबसे पहले समझते हैं कि ये जो ब्लॉगिंग होती है वो कितने टाइप की होती है, यानी कि कितने प्रकार की होती है। तो देखो, मेरे एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग ये जो ब्लॉगिंग होती है ये दो टाइप की होती है। First is event blogging and second is evergreen blogging. तो सबसे पहले Event Blogging को समझते हैं। तो ये जो Event Blogging होता है ये ट्रेंडिंग टॉपिक पे बेस्ड होता है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं आपको समझाता हूँ कि मान लो अभी के टाइम पे इंडिया में इलेक्शन हो रहा है, मतलब लोकसभा का चुनाव अभी हो रहा है, तो लोकसभा से रिलेटेड जितने भी टॉपिक्स होंगे ये अभी बहुत ही ज़्यादा लोगों के इंटरेस्ट में है। तो ज़्यादातर इस समय लोग इंटरनेट पे यानी गूगल पे चुनाव से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें यानी बहुत सारे कीवर्ड सर्च करते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक एग्जांपल ये भी है कि एमपी में अभी किसको ज़्यादा सीटें मिलने वाली है, मतलब भाजपा को ज़्यादा वोट मिलेगा यानी कि बीजेपी को, या फिर कांग्रेस को ज़्यादा वोट मिलेगा। इसके बाद ऐसी कौन सी पार्टी है जो एमपी में ज़्यादा वोट हासिल कर सकती है, या फिर ऐसे कौन-कौन से उम्मीदवार हैं यानी कि कौन-कौन से कैंडिडेट हैं जो यहाँ पे एमएलए के लिए सेलेक्ट हो सकते हैं या फिर इलेक्शन जीतने वाले हैं, मतलब जिनकी जीतने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। इनसे रिलेटेड काफ़ी सारे सर्चेस होंगे। जैसे कि और भी इसमें कीवर्ड यहाँ पे इंक्लूडेड है, जैसे कि कहाँ पे कौन सी डेट पे चुनाव होने वाला है, ये सारी चीज़ें गूगल पे बहुत ही ज़्यादा, ये जो इलेक्शन का टाइम है ना, इस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा सर्च होता है। और यहीं पे अगर मैंने इलेक्शन से रिलेटेड अपने ब्लॉग पे आर्टिकल पोस्ट कर रखा है, मीन्स मैंने न्यूज़ टाइप का आर्टिकल लिख रहा है इन सब इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करके, तो यहाँ पे जो इवेंट हो रहा है ना, यानी कि यहाँ पे जो इलेक्शन हो रहा है और मैं इस कीवर्ड को टारगेट कर रहा हूँ, तो जब भी लोग गूगल पे ये चीज़ें सर्च करेंगे जो इलेक्शन से रिलेटेड है, तो मेरे आर्टिकल्स उन लोगों को विजिबल होंगे, यानी कि उन लोगों को शो होंगे। और ऐसे में मेरे वेबसाइट पे बहुत ही ज़्यादा ट्रैफिक आएगा, बिकॉज ये जो इवेंट हो रहा है ना, इसमें बहुत सारे लोगों का बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट होता है और इसी चीज़ की वजह से बहुत सारे लोग इसके बारे में सर्च करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा ट्रेंडिंग होता है। इसके बारे में इस टाइम पे हर कोई डिस्कस कर रहा होता है, क्योंकि एक सेंट्रिक टॉपिक पे बहुत ज़्यादा लोगों का इंटरेस्ट बढ़ गया होता है। लेकिन जब एक या दो महीने बाद ये इलेक्शन खत्म हो जाता है तो इसके बारे में उतना सर्च नहीं होता है, और जब लोग सर्च करना ही बंद कर देते हैं तो इस कंडीशन में आपके वेबसाइट पे लोग ही नहीं आएंगे। तो कहने का मतलब है कि जब तक वो इवेंट कंटिन्यू रहेगा या फिर चल रहा होता है तब तक आपके वेबसाइट पे खूब भर भर के ट्रैफिक आता है।
और जब आपके वेबसाइट पे जितना ज़्यादा ट्रैफिक आता है उतना ही ज़्यादा आपकी अर्निंग होती है। Event Blogging जो होता है इसमें आपको बहुत ज़्यादा आर्टिकल लिखना पड़ता है और अगर आप बहुत सही से अच्छे एडवांस एसईओ करके आर्टिकल्स लिखते हैं तो आपके वेबसाइट पे ट्रैफिक आने का बहुत ज़्यादा चांस बढ़ जाता है। और अगर आपको एडवांस एसईओ करके आर्टिकल्स लिखना नहीं आता है तो आप इस वीडियो पे कंटेंट राइटिंग के लिए कमेंट कीजिए और मैं इस पर भी एक डिटेल वीडियो बना दूंगा कि आप कैसे एडवांस एसईओ करके आर्टिकल लिख सकते हैं। Coming to the event blogging, तो अगर आप सही से Event Blogging करते हैं और अगर आप किसी एक इवेंट को टारगेट कर रहे होते हैं जो एक या दो महीने चलने वाला है, तो एक दो महीने में आप सही से मेहनत करके आप अपने लिए जो साल भर का आपका जो एक पैकेज होता है किसी भी गवर्नमेंट जॉब या फिर किसी भी प्राइवेट जो जॉब करते हैं, आप उससे ज़्यादा आप एक एक इवेंट से कमा सकते हो। लेकिन ये तभी पॉसिबल है जब आपको प्रॉपर नॉलेज हो। लेकिन जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर आप Event Blogging सही से करते हैं तो आप दो तीन महीने काम करके पूरा साल भर का जो इनकम रहता है ना वो एक बार में अर्न कर सकते हैं। एंड इसके बाद जैसा ये एक इवेंट खत्म होता है आपको दूसरा इवेंट पहले से माइंड में रख लेना है और उसके लिए प्रिपरेशन स्टार्ट करके उस पर काम करना स्टार्ट कर देना है। और अगर आप ये करते हैं तो आप काफ़ी अच्छा अमाउंट अर्न कर सकते हैं और ऐसे में आपका कोई डाउनफॉल भी नहीं आएगा। यानी कि ये जो Event Blogging होता है वो एक महीने दो महीने max to max three four month के लिए होता है। मीन्स ये जो Event Blogging होता है ये ट्रेंडिंग टॉपिक पर रिलाई करता है। और जब आप Event Blogging करते हैं तो आपकी वेबसाइट पर ट्रैफिक बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और आपकी अर्निंग जो होती है वो भी बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती है। मोरल ऑफ the story, अगर आप प्लानिंग के साथ वर्क करते हैं, स्मार्ट गेम प्ले करते हैं, इनिशियली बहुत ज़्यादा मेहनत कर सकते हैं, अपना एफर्ट कंसिस्टेंटली पुट कर सकते हैं दो तीन महीने के लिए, तो आपके लिए Event Blogging काफ़ी अच्छा blogging category हो सकता है। और यहाँ तक वीडियो देखने के बाद आपके माइंड में Event Blogging के बारे में पूरा सारा चीज़ क्लियर हो गया होगा। और अब समझते हैं कि जो Evergreen Blogging होती है ये क्या होती है। तो Evergreen Blogging में आप ऐसे नीश को सिलेक्ट करते हो, यानी कि आप ऐसे टॉपिक पे आर्टिकल लिखते हो जिसे हमेशा सर्च किया जाता है। जैसे कि मान लो कि आपने वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड कुछ आर्टिकल लिखा हुआ है, like how to edit your shorts video और how to edit your long videos, तो हमेशा लोग इसके बारे में सर्च करते रहेंगे। ऐसा तो है नहीं कि लोग इसके बारे में सिर्फ आज यानी कि इस मंथ या फिर अगले मंथ तक ही सर्च करेंगे और जैसे ही ये मंथ बीतेगा लोग इसके बारे में सर्च नहीं करेंगे, ऐसा तो बिल्कुल नहीं है ना। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो टॉपिक है वो ऐसा टॉपिक है जिसे लोग काफ़ी दिनों तक सर्च करते रहेंगे। मीन्स ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और ये हमेशा लोगों के यूज़ में आने वाला है और इसका जो ऑडियंस बेस है वो काफ़ी वाइड है। लेकिन Evergreen Blogging एक ऐसा ब्लॉगिंग है जिसमें आपकी जो ग्रोथ होती है वो काफ़ी स्लो होती है, मतलब आपको इसमें स्लो ग्रोथ देखने को मिलता है। मीन्स आपके वेबसाइट पे जो ट्रैफिक होगा वो धीरे धीरे बढ़ना स्टार्ट होगा, लेकिन जो इसके ट्रैफिक का ग्रोथ का जो ग्राफ रहेगा वो कंसिस्टेंटली ग्रोइंग यानी कि अपर साइड में रहेगा, इसमें पंप और डंप वाला सीन नहीं रहेगा। और अगर आप Evergreen Blogging करते हैं तो इसमें जो आपकी इनकम होगी वो स्टेबल होगी, मतलब जो इसमें आपका इनकम रहेगा वो समय के साथ बढ़ते जाएगा। जैसे कि अगर आपकी इनकम अभी पाँच सौ डॉलर हो रही है तो आने वाले टाइम पे वो सात सौ से आठ सौ डॉलर बढ़ जाएगा।
और आने वाले टाइम पे उससे ज़्यादा भी, यानी कि एक हज़ार डॉलर, दो हज़ार डॉलर भी बढ़ सकता है। और इसे मैं Evergreen Blogging की category में रखूँगा। और इसी से रिलेटेड बहुत सारे टॉपिक है जो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि इसमें फूड ब्लॉगिंग को हम इंक्लूड कर सकते हैं। मीन्स जैसे कि बहुत सारे रेसिपीज़ होते हैं, लाइक रसगुल्ले आप कैसे बना सकते हैं, या फिर आप पालक पनीर कैसे बना सकते हैं, या फिर घर में आलू के पराठे या फिर गोभी के पराठे कैसे बनाना है, इन सब चीज़ों के बारे में लोग हमेशा सर्च करते रहेंगे। एंड यार ऐसा तो है नहीं कि रेसिपीज़ आने वाले टाइम में ख़त्म हो जाएंगे या फिर लोगों का इसमें इंटरेस्ट कम हो जाएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। और बल्कि आने वाले टाइम पे और भी बहुत सारे नए नए डिशेस सामने आने वाले हैं, तो लोग उनके बारे में भी सर्चेस करते हैं कि कौन कौन से नए डिशेस हैं। ठीक है, जैसे कि आजकल लोगों को नॉनवेज में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है, मतलब लोग बहुत ज़्यादा नॉनवेज खाना पसंद कर रहे हैं, तो नॉनवेज डिशेस के बारे में भी आप आर्टिकल्स लिख सकते हैं। और इन सब चीज़ों को लोग हमेशा ही सर्च करने वाले हैं। और इसी तरीके के जो टॉपिक होते हैं, अगर आप उस पर आर्टिकल लिखते हैं तो ये Evergreen Blogging की category में आता है। और इससे रिलेटेड कुछ और भी एग्जांपल है, जैसे कि ट्रैवल न्यूज़ जो है वो भी एक Evergreen Blogging के category में आता है। कहने का मतलब ये है कि लोग हमेशा ट्रैवल करते रहेंगे एंड इससे रिलेटेड लोग हमेशा सर्च करते रहेंगे। जैसे कि अगर गोवा जाना है तो गोवा के बारे में सर्च करेंगे कि ऐसे कौन-कौन सी जगह है या फिर कौन-कौन से ऐसे टूरिस्टिक स्पॉट है जहाँ पे अगर आप गोवा जाते हैं तो आपको जाना चाहिए। ऐसा इस टाइप के ना सर्चेस होते रहेंगे, तो ये भी Evergreen Blogging की category में ही आता है। एंड जैसे स्टार्टिंग में ही मैंने वीडियो के आपको पहले ही बताया था कि ये जो वीडियो एडिटिंग या फिर जो भी टॉपिक जो लॉन्ग टर्म तक सर्च होते रहेगा, ये सब Evergreen Blogging की category में आता है। और जब भी आप ब्लॉगिंग करना स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले आपको ये डिसाइड कर लेना चाहिए कि आपको Event Blogging करना चाहिए या फिर Evergreen Blogging करना चाहिए। मीन्स अगर आप ट्रेंडिंग टॉपिक पे आर्टिकल लिखना चाहते हैं तो आपको Event Blogging करना चाहिए, और अगर आप Evergreen Blogging करना चाहते हैं तो आपको ऐसे टॉपिक पे आर्टिकल लिखना चाहिए जिस पे लॉन्ग टर्म तक सर्चेस होते रहें। बट Event Blogging में मैंने आपको पहले ही बताया कि स्टार्टिंग के डेज में आपको रिजल्ट जो होता है वो कम देखने को मिलता है और आपको एफर्ट भी ज़्यादा ही देना पड़ता है। सी देखो, Event Blogging हो या Evergreen Blogging हो, आपको दोनों में सेम एफर्ट देना ही पड़ेगा। सो फाइनली आप कौन सी category में ब्लॉगिंग करना स्टार्ट करना चाहते हैं, इस वीडियो पे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।